हेलो बच्चों।
मेहनत से राहें आसान होगी, मंजिलों से तेरी पहचान होगी, हौसलों में दम भर के तो देख, आसमानों से भी ऊंची तेरी उड़ान होगी। Hello everyone, welcome to physicswallah foundation channel. मेरा नाम है संयम बडोला। आज real number का लेक्चर नंबर थ्री डिस्कस करेंगे। बहुत ही मजा आ गया आप लोगों की कमेंट देखकर, जो पार्टिसिपेशन आपने दिखाया है पिछले दोनों लेक्चरों में, होमवर्क क्वेश्चन को लेके जो सीरियसनेस आप लोगों ने दिखाई है, ये जोश, ये एनर्जी पूरे दो महीने आपको रखनी है। आपके रिजल्ट को कोई नहीं रोक सकता अच्छा आने से। अब आपके हाथ में है, मेहनत करनी है मन लगाकर। शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। आज बात करेंगे रैशनल और Irrational Numbers के प्रूफ्स की, जो कि आपको बहुत टफ लगता है कि यार रूट फाइव को कैसे प्रूव करूं कि वो Irrational Number है, और सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी उसी क्वेश्चन की होती है इस चैप्टर से बोर्ड में आने की। तो उसको इतने आराम से समझेंगे कि तुम्हारे दिमाग में वो फिट हो जाएगा तरीका, तुम उसे कभी गलत नहीं करोगे, ये मेरी गारंटी है। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहले होमवर्क प्रॉब्लमों को डिस्कस करेंगे, फिर साइक्लिसिटी ऑफ नंबर्स के बारे में बातें करेंगे, और फिर आज का कुछ क्वेश्चनों में धमाल मचाएंगे। तो स्टार्ट है आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन सबने अटेम्प्ट किया था, जो बच्चे सबसे पहले आंसर देते उनके नाम मैंने याद कर लिए थे। एक तो सर्वेश था, एक हिमांशु था, एक मुदित था, मुदित गोस्वामी टाइप्स है ना। बाकी बहुत सारे बच्चों के आंसर आए थे, सबके नाम तो याद रख नहीं सकता था, पर अगली बार कुछ और नाम याद करके आऊंगा। इसी तरीके से हम, हमारी और आपकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी हो जाएगी और खूब मजे से दो महीने में पूरे सब्जेक्ट्स, जितने भी सब्जेक्ट्स की क्लासेस चल रही है, सब में मचाना है। तो शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। तो यार ये क्वेश्चन, एक डाउट भी आ गया बच्चों का कि वर्ड प्रॉब्लम में ये कैसे पता लगे कि एचसीएफ निकालना है या एलसीएम। तो पढ़ के ही समझ में आ जाता है, और कभी पढ़ के समझ में नहीं आता है तो एचसीएफ और एलसीएम की डेफिनेशन जो बताई, क्या बताई थी एचसीएफ और एलसीएम की डेफिनेशन कि यार ये दो नंबर है ए एंड बी, कभी इनके एचसीएफ की मैं बात करूं तो एचसीएफ होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब वो नंबर जो इन दोनों को कंप्लीटली डिवाइड कर दे, ऐसा नंबर जो इन दोनों को कंप्लीटली डिवाइड कर दे, मतलब एचसीएफ वो नंबर है जिसकी टेबल में ये दोनों नंबर आते हैं। टेबल मतलब क्या कि भाई जैसे ये यहां पे मैं बात करूं ट्वेल्व और एटीन, ये तरीका है समझाने का। टेबल का मतलब क्या है, अपन ने टेबल याद करी ना, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वो वाली टेबल की ही बात कर रहा हूं। तो देखो एचसीएफ इसका क्या होगा, सिक्स। तो देखो सिक्स की टेबल में ट्वेल्व भी आता है, सिक्स की टेबल में एटीन भी आता है। तो एचसीएफ वो नंबर है, एचसीएफ वो नंबर है जिसकी टेबल में वो दोनों नंबर आते हैं। एलसीएम बिल्कुल उल्टा बताया था कि भैया एलसीएम होता है इन दोनों की टेबल में आने वाला लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, जो इन दोनों नंबरों की टेबल में आए। तो यार इस क्वेश्चन में मुझे बताना कि तुमको बिट्टू और बबली को मिलाना है, तो एचसीएफ निकालोगे कि एलसीएम निकालोगे? तो बहुत ही कॉमन बात थी यार कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि छह मिनट में ही दोनों मिल जाए। कि भैया दोनों शुरू हुए हैं स्टार्टिंग पॉइंट से, एक को लग रहा है जो बिट्टू है उसको लग रहे बारह मिनट पूरा चक्कर लगाने में, बबली को लग रहे अट्ठारह मिनट। ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि एक राउंड भी कंप्लीट नहीं हुआ और दोनों की मुलाकात हो गई, है ना। तो it is not possible in this particular case. तो जब भी ऐसा मतलब इनका कॉमन निकालना है ना, दोनों का इंटरसेक्शन निकालना है बेसिकली, कि दोनों की मुलाकात हो जाए। दोनों की मुलाकात कब होगी? जब इनका तुम एलसीएम निकालोगे बारह और अट्ठारह मिनट का। जब मैंने फर्स्ट लेक्चर में एक क्वेश्चन दिया था एचसीएफ वाला, उस वर्ड प्रॉब्लम को पढ़ना, इस वर्ड प्रॉब्लम को पढ़ना, तुमको फील आ जाएगा कि अंतर क्या होता है एचसीएफ और एलसीएम का। और ये डेफिनेशन कभी समझ ली है तो फिर कभी गलती करोगे नहीं। I hope this point is clear to each and everyone. अब आ जाते बारह और अट्ठारह का, इसमें बेसिकली हमें एलसीएम ही निकालना था। तो एलसीएम ऑफ ट्वेल्व और एटीन, जो कि सब बच्चों का आंसर आ गया थर्टी सिक्स मिनट्स, है ना, क्योंकि ट्वेल्व की टेबल में थ्री टाइम्स में थर्टी सिक्स आता है और एटीन की टेबल में टू टाइम्स में थर्टी सिक्स आता है। तो वो लोएस्ट नंबर जो दोनों की टेबल में आए तो वो थर्टी सिक्स है। कैसे निकाला? तो भाई प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, ट्वेल्व यहां पे लिखा two six two three three one, फिर इधर एटीन लिख देते हैं, है ना। अब तो मेरे ख्याल से बहुत सुपर फास्ट स्पीड में, बिल्कुल फटाफट की स्पीड में ऐसे सवाल बन रहे होंगे यार। अब अब नहीं समय लगना चाहिए, है ना। अब तो ओरली निकलने चाहिए आंसर, क्योंकि अब काफी हमने एचसीएफ और एलसीएम के प्रॉब्लम देख लिए हैं। Two into two into three, eighteen की बात करूं तो two into three into three, भाई कॉमन कॉमन फैक्टर देखो भैया, कॉमन क्या क्या है, एक ये दो है, एक ये तीन है। कॉमन को एक बार लिखते हैं, एलसीएम की जब बात की जा रही है तो कॉमन को एक बार लिखेंगे टू, फिर ये खाली वाला टू आ जाएगा, ये वाला टू, है ना, फिर ये कॉमन थ्री आ जाएगा, फिर ये वाला थ्री आ जाएगा। मल्टीप्लिकेशन करोगे आप तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स मिनट्स के बाद। कुछ बच्चों का थर्टी मिनट्स आंसर आ गया था, पता नहीं एलसीएम कैसे निकाला आप लोगों ने, पर अब मेरे ख्याल से बातें समझ में आ गई होगी। सबका आंसर आ गया थर्टी सिक्स मिनट, तो बता देना कमेंट करके कि सर आंसर आ रहा है, मचा रहे हैं हम लोग, ठीक है। आ जाओ अगला सवाल। अब यार यहां पे मैंने वेरिएबल दे दिए थे, नंबर्स की जगह वेरिएबल दे दिए, तो कंफ्यूज हो गए कि सेकंड वाला सवाल बन नहीं रहा है, क्या करना था इसमें। बहुत सारे बच्चों ने इसका भी आंसर बताया है, very good. A B square मतलब A into B into B लिख सकता हूं। फिर क्यू को मैं क्या लिखूंगा, क्यू को लिख सकता हूं ए क्यूब है तो A into A into A और एक बार बी। अब क्या पूछा है देखो, क्या पूछा है, एलसीएम पूछा है। कॉमन वाले को देखो पहले ए है, एक बी है, इसके अलावा तो कुछ कॉमन है नहीं, तो जो कॉमन है उसको एक बार लिखेंगे, बाकी जितने भी फैक्टर, एक बी है, दो ए और है, तो ये लिख दिया, या आया ए क्यूब बी स्क्वायर, ये तो एलसीएम आ गया, एलसीएम ही पूछा था। कभी यार इस, इस सवाल में एचसीएफ भी पूछा होता, इस सवाल में एचसीएफ भी पूछा होता तो यार ये कॉमन वाले ही होते, एचसीएफ मतलब A into B which is A B. मेरे ख्याल से यार अब एचसीएफ और एलसीएम में तुम कोई नहीं रोक पाएगा, सारे सवाल बन जाएंगे बड़े आगे। चलो भैया अब जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूं that is cyclicity of number, वही सवाल कराऊंगा 2022 की पावर 2018 वाला। साइक्लिसिटी ऑफ नंबर पे आप लोगों ने बहुत सारी कमेंट करी, काफी बच्चों को समझ में आ गई बातें, काफी बच्चों को फील भी आ गया होगा मैंने जो बताया था। तो एक बार मैं सारे नंबरों की साइक्लिसिटी लिखता हूं। जो 2 की साइकिल होती है ना वो कैसी चलती है, तो देखो साइक्लिसिटी ऑफ 2, यहां पे इसी एक स्लाइड में मैं सबकी साइक्लिसिटी लिख दूंगा। तो साइक्लिसिटी ऑफ 2 को कभी इमेजिन करोगे तो 2 की पावर 1, 2 का स्क्वायर, 2 का क्यूब, 2 की पावर 4, 2 की पावर 5, 2 की पावर 6, 2 की पावर 7, 2 की पावर 8। यहां तक अपन लिखेंगे तो अपने को पैटर्न पता लग जाएगा। अब मैं पूरा नंबर नहीं लिखूंगा, मैं केवल यूनिट प्लेस की बात कर रहा हूं, तो यूनिट प्लेस लिखो। तो यार ये मैं जो सेकंड कॉलम में लिख रहा हूं ना, ये जो सेकंड कॉलम में बना रहा हूं यहां पर, ये जो मैं सेकंड कॉलम बना रहा हूं यहां पर, यहां पे मैं केवल यूनिट प्लेस की बातें कर रहा हूं। ये मैं यूनिट प्लेस लिख रहा हूं, क्या लिख रहा हूं, यूनिट प्लेस। तो बताते जाना, जब 2 की पावर 1 है तो यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, 2। जब 2 का स्क्वायर है तो यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, दैट इज 4, है ना। बहुत आराम आराम से। 2 का क्यूब है तो यूनिट प्लेस पे आ रहा है 8, 2 की पावर 4 है तो यूनिट प्लेस पे आ रहा है 6, 2 का पावर 5, बेसिकली देखो 2 की पावर 1 2 होता है, 2 का स्क्वायर 4 होता है, 2 का क्यूब 8 होता है, 2 की पावर 4 होती है 16। बात हो रही है यहां पे यूनिट प्लेस मतलब आखिरी नंबर की।
वन सिक्स आएगा तो सिक्स है यूनिट प्लेस पे। यूनिट प्लेस तो समझते हो ना, जैसे थ्री टू फाइव सेवन है तो सेवन इसकी यूनिट प्लेस है, क्योंकि ये फाइव तो टेंस प्लेस होती है, ये टू हंड्रेड प्लेस होती है और थ्री थाउजेंड प्लेस होती है। तो इस हिसाब से टू की पावर फाइव, बेसिक्स तो है ना थोड़े बहुत, तो सिक्स सेवेंथ की बातें पता है, नहीं भी पता है तो मैं ऐसे रिकॉल कराता रहूंगा, तो नोट कर लेना। टू की पावर फाइव क्या होता है? थर्टी टू, मतलब यूनिट प्लेस पे आ गया टू। टू की पावर सिक्स होती है सिक्सटी फोर, यूनिट प्लेस पे आ गया फोर। फिर सिक्सटी फोर की पावर, मतलब सिक्सटी फोर में टू का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो वन ट्वेंटी एट आ जाएगा एट। फिर टू फिफ्टी सिक्स तो सिक्स। एक पैटर्न देख पा रहे हो क्या? एक पैटर्न देख पा रहे हो क्या? ये देखो बंडल चल रहे टू फोर एट सिक्स के, टू फोर एट सिक्स के, ऐसे ही रिपीट होने लग जाएंगे, ऐसे ही रिपीट होने लग जाएंगे। तो टू में क्या हो रहा है? टू में क्या हो रहा है? हर फोर्थ पावर के बाद यूनिट प्लेस रिपीट होने लग जाती है और वो इस तरीके से रिपीट होती है, two four eight six, two four eight six, two four eight six. तो एक बेसिक सा सवाल पूछता हूं कि टू की पावर एटीन की यूनिट प्लेस क्या होगी? टू की पावर एटीन की यूनिट प्लेस क्या होगी? फिर वो सवाल पे चलेंगे, फिर वो सवाल पे चलेंगे। तो यार टू की पावर एटीन की यूनिट प्लेस क्या होगी? तो कभी तुम देखो तो हर चार के बाद रिपीटेशन हो रहा है, मतलब ये जो पावर है ना, ये जो पावर है इसको ध्यान से देखो, दैट इज एटीन। इसको मैं कभी चार से डिवाइड करवा देता हूं तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, रिमाइंडर मेरा आया टू, रिमाइंडर मेरा आया टू, रिमाइंडर मेरा आया टू। जब रिमाइंडर टू आए तो यहां पे आ जाओ, दैट इज यूनिट प्लेस पे आएगा फोर। रिमाइंडर क्या आया था? टू, तो यूनिट प्लेस पे आएगा फोर। कभी रिमाइंडर तीन आता, भाई फोर से डिवाइड कर रहे तो रिमाइंडर क्या क्या आ सकता है? जब किसी नंबर को फोर से डिवाइड कर रहे तो रिमाइंडर आ सकता है जीरो वन टू थ्री। कभी रिमाइंडर जीरो आ रहा है तो आंसर होता है सिक्स, कभी रिमाइंडर वन आ रहा है तो आंसर होता है टू, कभी रिमाइंडर टू आता तो आंसर होता फोर, कभी रिमाइंडर तीन आता तो आंसर होता एट। फील आ पा रहा है कि नहीं? फील आ पा रहा है कि नहीं? बहुत आसान है, बहुत आसान है। इसी तरीके से, इसी तरीके से थ्री की साइकिल चलती है, फोर की साइकिल चलती है, फाइव की, फोर की बता दी थी मैंने, थ्री की भी देखो, थ्री की भी देखो। ये बात आ गई समझ में। अब यार वो सवाल तो बहुत ही आसान हो गया, वो सवाल तो बहुत ही आसान हो गया। क्या था वो सवाल? ये था वो सवाल, ये था दो हज़ार बाईस की पावर दो हज़ार अठारह। तो भाई बाकी का, बाकी का तो कोई सेंस बनता नहीं है, ये दो सौ दो का तो कोई सेंस बनता नहीं, इसको काट देता हूं, कोई काम का नहीं है भाई। यूनिट प्लेस पे तो केवल ये टू ही दिक्कत करेगा।
यूनिट प्लेस किस पे डिपेंड कर रही है? वो आखिरी नंबर टू पे, तो केवल उसको देख लो, केवल उसको देख लो। मतलब ये सवाल ऐसा बन गया कि टू की पावर टू थाउजेंड एटीन, तो बेसिकली टू थाउजेंड एटीन है। तो जो पावर होती है, मैंने उसको क्या बोला कि जो भी साइकिल चल रही है उससे डिवाइड कर रहा हूं। हर फोर के बाद रिपीटेशन हो रहा है तो फोर से डिवाइड कर दिया। तो बेसिकली फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी आएगा, ये जीरो आया, माइनस वन एट उतरेगा, यहां पे जीरो लगाओगे, फोर सिक्सटीन, रिमाइंडर क्या आया टू। मैंने क्या बोला था कि जब रिमाइंडर टू आए, मतलब जो टू स्क्वायर का आंसर है वही इसका आंसर हो जाएगा, मतलब आंसर क्या हो जाएगा फोर। कुछ बच्चों ने सिक्स बोला था, वो गलत है, बहुत सारे बच्चों ने फोर भी बोला था, दैट इज एब्सोल्युटली करेक्ट। तो आंसर जो है इस सवाल का, मैं सवाल वापस से पूरा बना लेता हूं, ये तो अपन ने अपने सॉल्व करने के लिए कर लिया। तो आंसर क्या होगा फोर, क्योंकि क्या आई रिमाइंडर क्या आया टू, रिमाइंडर टू, मैंने क्या बताया जब रिमाइंडर टू तो आंसर फोर, जब रिमाइंडर टू तो आंसर फोर, रिमाइंडर वन तो आंसर टू। ये टू के केस में होता है, थ्री के केस में और अलग कहानी हो जाएगी, थ्री के केस में और अलग कहानी हो जाएगी। यहीं पे मैं थ्री का भी बना के बता देता हूं। ऐसे ही सब नंबरों की साइकिल चलती है, है ना, ऐसे ही सब नंबरों की साइकिल चलती है। अब आप ट्राई करना, अब आप ट्राई करना, फिर भी नहीं होता है तो आप लोग पूछ सकते हो। थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, तो यूनिट प्लेस पे आया सेवन, थ्री की पावर फोर एटी वन, तो यूनिट प्लेस पे आया वन, फिर थ्री की पावर फाइव वापस से थ्री आएगा, फिर सिक्स नाइन आएगा, फिर सेवन आएगा, फिर वन आएगा। देख पा रहे हो three nine seven one, three nine seven one, चार के बाद रिपीटेशन हो रहा है, हर चार के बाद रिपीटेशन हो रहा है। तो कभी कोई तुमसे सवाल पूछ ले कि भैया तीन हजार तैतीस की पावर, उन्होंने बोला दो हजार अट्ठारह की यूनिट प्लेस क्या होगी, तो दो हज़ार अट्ठारह को अभी अपन ने चार से डिवाइड किया, इसमें भी चार का ही रिपीटेशन हो रहा है। तो दो हज़ार अट्ठारह को जब मैंने चार से डिवाइड करा तो रिमाइंडर क्या आया था टू। तो जो थ्री स्क्वायर का यूनिट प्लेस है वही इस नंबर का यूनिट प्लेस होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा नौ। आंसर क्या हो जाएगा नौ। इस पूरे नंबर की यूनिट प्लेस पे क्या आएगा नौ, क्या आएगा नौ। मेरे ख्याल से कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट था। फोर का मैंने बताया था दो की साइकिल चलती है, फोर का पावर वन पे फोर आता है, फोर का स्क्वायर पे सिक्स आ जाती है यूनिट प्लेस, फिर फोर का क्यूब करोगे तो फोर आ जाएगा। फाइव और सिक्स में यूनिट प्लेस मतलब कुछ भी हो आंसर फाइव ही आता है, फाइव की पावर कुछ भी हो। जैसे तुमको दे दिया इधर कुछ भी दे दिया, कुछ भी दे दिया, बेसिकली मैं इंटीजर की बात कर रहा हूं, है ना, कुछ भी पावर दे दी तो यहां पे आखिरी में क्या है, फाइव है, फाइव की पावर वन पे भी फाइव आता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है, यूनिट प्लेस पे पांच ही आ रहा है। भाई पांच का तुम देखोगे ध्यान से, पांच और छह का तो बहुत ही सिंपल है, पांच और छह का तो बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे साइक्लिसिटी बनाता हूं मैं पांच और छह की, है ना, तो देखो ध्यान से कितना आराम से, कभी तुम देखो साइक्लिसिटी ऑफ फाइव, तो फाइव की पावर वन होती है फाइव, फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, तो फिर फाइव, फिर फाइव का क्यूब होता है वन ट्वेंटी फाइव, फाइव, तो फाइव ही चलता है, फाइव ही चलता है। मतलब कुछ भी पावर हो यूनिट प्लेस पे पांच ही आना है। ऐसा ही छह का भी कहानी है, ऐसी ही छह की भी कहानी है, यूनिट प्लेस पे छह ही आएगा। ये सब मैं यूनिट प्लेस लिख रहा हूं, ये मैं सब यूनिट प्लेस लिख रहा हूं, है ना, I am writing the unit place, ये सब मैं यूनिट प्लेस लिख रहा हूं, इधर जो लिख रहा हूं ना। I hope this point is clear. Seven eight nine, seven की पावर वन होती है सेवन, सेवन का स्क्वायर होता है फोर्टी नाइन, नाइन आ गया। फिर सेवन का क्यूब नाइन सेवन से सिक्सटी थ्री, थ्री आ गया। फिर सेवन की पावर फोर ट्वेंटी वन, तो ये चार के रिपीटेशन पे चलता है सेवन। ऐसे ही एट भी चार के रिपीटेशन पे चलता है, नहीं नहीं चार, एट का देखो एट एट एट, बहुत ही प्यारा। एट की पावर वन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, फिर एट का क्यूब थर्टी टू, मतलब बेसिकली थ्री वन टू आता है ना, तो टू आएगा। फिर एट की पावर फोर, एट टू जा सिक्स, तो ये चार वाला चल रहा है। नाइन में देखोगे तो नाइन की पावर वन होती है नाइन, नाइन का स्क्वायर एटी वन, फिर नाइन का क्यूब करोगे तो वापस नाइन, तो nine one nine one nine one, तो जो साइक्लिसिटी नौ की होती है वो दो ही होती है, है ना भाई। नाइन का भी यहां लिख देते हैं, नाइन का भी यहां लिख देते हैं। देखो नाइन की पावर वन होती है नाइन, नाइन का स्क्वायर एटी वन, फिर नाइन का cube seven twenty nine, unit place पे आ गया नाइन, नाइन की पावर फोर वन। तो एक सवाल दे देता हूं मैं आप लोगों को कि बताना दो हज़ार नौ की पावर, दो हज़ार नौ की पावर मैंने करी दो हज़ार अट्ठारह, इसका आंसर पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, दो हज़ार आठ की पावर मैंने करी थ्री थ्री थ्री, दो हज़ार आठ की पावर थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री। इन दोनों का आंसर आपको कमेंट में बताना है। बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। ये साइक्लिसिटी आपने लिख ली होगी तो अप्लाई करना कॉन्सेप्ट को। और अब हमारा जो आज का लेक्चर है उसकी शुरुआत करते हैं, क्योंकि काफी डिस्कशन हो गया प्रीवियस लेक्चर के क्वेश्चनों का। तो अब जो आज का डिस्कशन है वो प्रूफ बेस्ड है, मतलब थियोरम पढ़ेंगे, कुछ नई नई बातें बताऊंगा, कोप्राइम क्या होता है, फिर एक थियोरम देखेंगे और फिर प्रूव करेंगे कि रूट फाइव Irrational Number क्यों होता है। तो ध्यान से देखो, Coprime Number की मैं कभी बातें करूं आप लोगों के साथ तो Coprime Number होते क्या हैं। देखो, कोई भी दो नंबर ए एंड बी को मैं कब कोप्राइम बोलूंगा? जब उसका एक ही कॉमन फैक्टर होगा, वो होगा वन। जब उसका एक ही कॉमन फैक्टर होगा और वो होगा वन। फॉर एग्जाम्पल फोर और नाइन, टू और थ्री, हाँ और बताऊं टू और थर्टी फाइव, ये सब Coprime Number है। अब देखो इनका जो कॉमन फैक्टर है, इन दोनों नंबरों का जो कॉमन फैक्टर है वो वन ही है। इनका जब तुम एचसीएफ निकालोगे तो वो वन ही आएगा, है ना। इसका जब तुम कॉमन फैक्टर निकालोगे तो वो वन ही आएगा। तो दो नंबर जब कॉमन फैक्टर वन देते हैं तो उनको बोलते हैं Coprime Numbers. ये बात याद रखना, कॉमन फैक्टर क्या होता है? Common factor of coprime numbers is equal to one. केवल एक ही फैक्टर आता है, इसलिए बोल रहे कॉमन फैक्टर क्या होता है? वन। उसी को एचसीएफ भी बोलेंगे क्योंकि एक ही फैक्टर आ रहा है दोनों का कॉमन, तो वही उसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर भी होता है। जब कॉमन फैक्टर ही एक निकल रहा है तो क्या हाईएस्ट क्या लोवेस्ट, तो वही एचसीएफ जो Coprime Numbers का होता है that is one. I hope this point is clear to you. अब जब मैं बताऊंगा कि यार मेरा जो रैशनल नंबर होता है, ध्यान से सुनना, जो मेरा रैशनल नंबर होता है वो मैंने क्या बताया था कि वो नंबर जिसको आप p by q के फॉर्म में लिख दो, जहां पे p और q इंटीजर होते हैं, q not equal to zero होता है। एक और प्रॉपर्टी यहां पे आप ऐड कर लो कि ये जो p और q है ना, इसको अपन Coprime Number मानेंगे। क्योंकि बताऊं मैं एक चीज, बताऊं मैं एक चीज, जैसे मैंने यहां पे लिखा मानो twenty upon ten, twenty upon fifteen कर लो, चलो ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा इस एग्जाम्पल से। ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन, तो देखो यार यहां पे तो आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो फोर की टेबल में, फोर फाइव, मतलब फाइव की टेबल में, फाइव फोर सा ट्वेंटी और थ्री, फोर बाई थ्री आ गया। ये दोनों को देखोगे आप तो ये दोनों Coprime Number है, फोर और थ्री, इनका कॉमन फैक्टर क्या है? वन, इनका कॉमन फैक्टर क्या है? वन। तो जितने भी रैशनल नंबर्स होते हैं आप आफ्टर सिंप्लीफिकेशन वो इसी तरीके से दिखने लग जाते हैं, वो इसी तरीके से दिखने लग जाते हैं। जैसे twenty two upon seven rational number है, रैशनल नंबर है, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है ना। अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है पाई की, पाई Irrational Number है, पर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन एक रैशनल नंबर है। ये इंपॉर्टेंट नोट है गाइस, नोट कर लेना आराम से। तो इधर भी तुम देख सकते हो ट्वेंटी टू और सेवन दोनों Coprime Number है, दोनों कैसे हैं? Coprime Number है। कोई सा भी एग्जाम्पल ले लो, तुम एग्जाम्पल लोगे कैंसिलेशन करना, वो दोनों नंबर तुमको कोप्राइम ही दिखेंगे, वो दोनों नंबर तुमको कोप्राइम दिखेंगे। अब तुम्हें यहां पे देखते ट्वेंटी बाई फिफ्टीन को Twenty by fifteen is also a rational number, पर यार वो तो इक्वल होता है ना फोर बाई थ्री के, तो सिंप्लीफिकेशन हो रहा है तो करेंगे। तो ये बात कहेंगे कि यार रैशनल नंबर को p by q के फॉर्म में लिख सकते हैं, where q is not equal to zero, p q belongs to integer and they both are coprime integer basically. मतलब इंटीजर की जगह कभी कोप्राइम इंटीजर बोलोगे तो that will be more suitable जब अपन प्रूव करेंगे कि भैया रूट फाइव Irrational Number क्यों होता है। आई होप कोप्राइम में आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है, है ना। अब बात करते हैं एक थ्योरम की। थ्योरम क्या कहती है कि इफ, सपोज करना यहां पे कुछ गिवन दिया है कि if p divide a square then p divide a, p divide a square then p divide a. बहुत ही बेसिक सी बात है। कभी ये जो p divide a square है, मतलब अपन क्या कह रहे हैं कि जो ऐसा, मतलब जो p है, p आपका प्राइम नंबर है और जो p है वो डिवाइड कर रहा है a square को, मतलब मैं कह सकता हूं कि p is the prime factor of a square. ये क्वेश्चन में लिखा है इनडायरेक्टली। भाई ये दोनों लाइनों का मतलब तो यही हो रहा है, ये दोनों लाइनों का, if p, let p be a prime number and p divide a square, इसका मतलब क्या है कि p एक प्राइम नंबर है और p डिवाइड कर रहा है a स्क्वायर को, इसका मतलब है कि p प्राइम फैक्टर है a स्क्वायर का। अब p प्राइम फैक्टर है a स्क्वायर का, तो बातें तो ये नोट करने की कि ये अपने को गिवन है, ये अपने को गिवन है। अपने को सवाल में क्या गिवन है कि p, इसको सवाल की तरह ही ले लो, थ्योरम की बजाय सवाल की तरह लोगे तो ज्यादा अच्छे से कि भैया गिवन है कि p is the prime factor of a square, of a square. अब मैंने, इन्होंने क्या बोला है क्वेश्चन में कि let a be a positive integer. इन्होंने क्वेश्चन में लिखा है कि let p be a prime number and a be a positive integer. जो थ्योरम में लिखी है बातें उनको मैं बस थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहा हूं ताकि मेरा प्रूफ बहुत आसानी से हो जाए। इन्होंने बोला ए पॉजिटिव इंटीजर है। मैं पहले बता देता हूं कि कर क्या रहे इस सवाल में, नहीं तो कुछ बच्चों को यही नहीं चमक रहा होगा कि कहना क्या चाह रही है थ्योरम। तो उनके लिए एक बार मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं कि ये कह रहे हैं कि भैया पी एक प्राइम नंबर है, ए स्क्वायर, ये जो लिखा है ना ए स्क्वायर, उसको पी डिवाइड करता है। इफ मतलब ये गिवन है कंडीशन, तो आपको प्रूव करना है कि जो पी है वो डिवाइड करे ए को भी, मतलब पी जो है वो प्राइम फैक्टर ए का भी हो। ये ये कह रही है कि यार कभी p divide a square then definitely p divide a, ये अपने को प्रूव करना है। तो इन्होंने कुछ डेटा दिया है कि पी जो है वो प्राइम नंबर है, ए जो है वो पॉजिटिव इंटीजर है। अब पॉजिटिव इंटीजर है तो मैंने उस पॉजिटिव इंटीजर का एक केस ले लिया कि मैंने मान लिया let a be my composite integer, क्योंकि मैंने अभी लास्ट क्लास में आपको फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक पढ़ाई है।
जहां पे मैंने बोला था कि किसी भी कंपोजिट नंबर को आप प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर में लिख सकते हो। तो मैंने माना कि यार देखो प्रूफ क्या करना है, यहां पे प्रूफ भी लिख दो। What we need to prove, we need to prove that P divides A, ये मुझे प्रूव करना है। अब मेरा प्रूफ देखो, प्रूफ देखो, let A be my composite number, let A be my composite number, इसी का पार्ट है, पॉजिटिव इंटीजर का ही एक पार्ट है। ए मेरा एक कंपोजिट नंबर है, मैंने मान लिया। तो मैंने फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक से क्या पढ़ा कि किसी भी कंपोजिट नंबर को मैं प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर में एक्सप्रेस कर सकता हूं, है ना। तो मैंने मान लिया एन प्राइम फैक्टर थे, मैंने ये कंपोजिट नंबर को एन प्राइम फैक्टर में एक्सप्रेस कर दिया। यहां पे लिख देना reason, by fundamental theorem of arithmetic. By fundamental theorem of arithmetic मैं कह रहा हूं कि जो मेरा ए था कंपोजिट नंबर था, मैंने उसको प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर्स में लिख दिया। यहां पे मैंने कोई गलती तो करी नहीं है, ऐसा मैं कर सकता था। अब मैंने क्या करा, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड कर दिया, क्योंकि मेरे को चर्चा ए स्क्वायर पे दी हुई है। तो मैंने पहले करा कि फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक लगा दिया, ए को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर में लिख दिया। इसी तरीके से तुमको एग्जाम में भी कभी ये क्वेश्चन आता है थ्री मार्कर में, तो इसी तरीके से प्रूव करना है। फील भी आ पा रहा है कि नहीं? फील आना चाहिए, बहुत जरूरी है। तो हमने जो fundamental theorem of arithmetic use किए यहाँ पे, ये समझ में आ रहा है कि मेरा ए एक कंपोजिट नंबर मैंने अज्यूम किया, तो उसको मैं प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर में लिख सकता हूं। यही तो डेफिनेशन बताई थी फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक की, तो यहां पे मैंने वही लगा दिया। A is equal to P1, P2 into P3 into P4 and so on up to Pn तक। स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड भी कर देते हैं, तो इधर ए स्क्वायर बन जाएगा, इधर P1 square into P2 square into P3 square into P4 square into so on into Pn square. Squaring on both side यहां पे लिख देना, हर चीज आपको एग्जाम में लिखनी है, जो भी करो, जो भी करो वो लिख दिया करो। क्या जो भी अपन कर रहे हैं, इस लाइन के बाद ये लिख दो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, तो एलएचएस में बन जाएगा ए स्क्वायर, आरएचएस में बन जाएगा पी वन का स्क्वायर, पी टू का स्क्वायर, पी थ्री का स्क्वायर। भाई प्रोडक्ट में है तो हर पे पावर लगेगी, हर पे पावर लगेगी, बिल्कुल सही बात कर दिया भाई। एक और बार ऐसा पूरा number P one into P two into एक और ब्रैकेट लग जाएगा। बेसिकली ए स्क्वायर का मतलब क्या है, ए स्क्वायर का मतलब क्या है कि भाई P one into P two into P three into P four into P N, और ये पूरा वापस से P one into P two into P three into P four and so on into P N, इस तरीके से। तो इसको भी मैंने P one square P two square इस तरीके से लिख दिया। अब पहली लाइन जो मैंने इंटरप्रेट की थी कि P is the prime factor of A square दे रखा है, भाई वो दोनों लाइन का मतलब यही है कि P प्राइम नंबर है और P डिवाइड ए स्क्वायर, मतलब P क्या है, प्राइम फैक्टर है ए स्क्वायर का। भाई ए स्क्वायर के तो फैक्टर ये सब है, ए स्क्वायर के तो फैक्टर ये सब है। ए स्क्वायर के फैक्टर क्या है, P one P two P three P four and so on. हमारे सवाल में गिवन था, गिवन क्या था कि P is the prime factor, P is the prime factor of A square. यार जब P प्राइम फैक्टर है ए स्क्वायर का, मतलब इनमें से कोई एक होगा, P1, P2, P3, जितने भी अपन ने n प्राइम फैक्टर लिखे उसमें से कोई एक P है, उसमें से कोई एक P है, क्योंकि यार P कभी प्राइम फैक्टर है ए स्क्वायर का, और ये P1, P2, P3, P4 and Pn भी प्राइम फैक्टर है ए स्क्वायर के बेसिकली, क्योंकि भाई ये सब इधर प्रोडक्ट में लिखे हुए हैं, ये सब इधर प्रोडक्ट में लिखे हैं, ये एक कंपोजिट नंबर है तो ये प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर है, तो ये बेसिकली क्या है, इसका प्राइम फैक्टर है। तो P1, P2, P3 and so on Pn, ये सब इसके प्राइम फैक्टर है, ये सब इसके प्राइम फैक्टर है। तो P इनमें से कोई एक है, P भी one of P1, P2, P3 and so on Pn तक। ये बात की फील आई क्योंकि दोनों बातों का मतलब सेम है। तो P is the prime factor of A square, that is given in the question, that is given in the question. So P, so P should be one of, so P should be one of, one of the prime factor of A square, one of the prime factor of A square. It may be P1, it may be P2, यहां पे और लिखना हो तो it may be P1 और P2 और P3 and so on और Pn, है ना, ये बात आ गई। अब सवाल की जो पहली लाइन थी कि A को भी अपन ने लिखा था प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर। अब जब P इनमें से कोई एक है, P जब P1, P2, P3, P4, Pn में से कोई है, तो यहां से एक बात समझ में आ रही कि अपन ने A को भी तो इसी तरीके से लिखा था, अपन ने A को भी तो बोला था कि यार A is P1 into P2 into P3 and so on into Pn, तो इनमें से एक P है, तो P प्राइम फैक्टर होगा ए का भी, कभी P प्राइम फैक्टर है ए का तो P डेफिनेटली ए को डिवाइड करेगा। P मतलब P डेफिनेटली ए को डिवाइड करेगा क्योंकि P उसका प्राइम फैक्टर है। इनमें से कोई एक वैल्यू P है, सपोज P3 है, तो भाई P3 तो डेफिनेटली डिवाइड करेगा ना A को, P3 तो डेफिनेटली डिवाइड करेगा क्योंकि यहां लगा दो P3, कट गया, डेफिनेटली डिवाइड कर दिया क्योंकि ये A है और P तो इनमें से कोई एक है। फील आ पा रही है, फील आ पा रही है, फील आ पा रही है कि नहीं? तो यहां से ये अपना हो गया है ना। तो इफ, इफ यहां पे लिख देना कि if P divides A square then, यहां से समझ में आ रहा है कि भाई यहां पे लिखना therefore P is the prime factor of A as well. अब P प्राइम फैक्टर हो गया A का भी। थोड़ा सा कभी तुम ध्यान से सारी बातों को सुन रहे हो तो पूरी बातें समझ में आ गई होगी क्योंकि बहुत सिंपल प्रूफ है, है ना। तो P is the prime factor of A, यही प्रूफ करना था कि जो P है वो डिवाइड करे A को। यहां पे लिख देना हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड। नोट कर लो आराम से। एक बार फिर से बता देता हूं क्या क्या चीजें की। गिवन था कि P is the prime, यहां पे फैक्टर लिखना मैं भूल गया हूं, तो ऐसी गलतियां हमें नहीं करनी एग्जाम में, है ना। P is the prime factor of A square, ये गिवन था इन दोनों लाइनों से कि P प्राइम नंबर है और P डिवाइड A स्क्वायर है, तो मैंने उससे एक सेंटेंस बना लिया कि P is the prime factor of A square. ठीक, प्रूव क्या करना है कि P डिवाइड A, ये अपने को प्रूव करना है। शुरू किया अपन ने कि let A be my composite number. हम फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक जानते हैं, किसी भी कंपोजिट नंबर को प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स में लिख सकते हैं, तो मैंने A को कोई n प्राइम नंबर मान लिए थे P1, P2, P3, उनके प्रोडक्ट में लिख दिया, स्क्वायरिंग कर दी दोनों तरफ, तो A स्क्वायर को इस तरीके से लिख दिया। अब A स्क्वायर को इस तरीके से लिख दिया, मतलब ये जो P1, P2, P3 है ये सब A स्क्वायर के फैक्टर है। भाई P1, P2, P3, Pn सब A स्क्वायर के फैक्टर है क्योंकि प्रोडक्ट में लगे हुए हैं। A स्क्वायर अब अपना एक कंपोजिट नंबर बन गया, the product of prime number बन गए। तो ये P1, P2, P3 सब आपके क्या है, फैक्टर है A स्क्वायर के। आपको सवाल में दिया कि P भी एक प्राइम फैक्टर है A स्क्वायर का, तो P इनमें से कोई एक होगा, कभी P इनमें से कोई एक होगा कि P1, P2, P3 और Pn में से कोई एक P है, तो basically P should be one of the prime factor of A square, it may be P1 और P2 और P3 और Pn। तो यहां पे एक बात समझ में आ गई कि P is the prime factor of A।
डेफिनेटली भाई P one, P two, P three, P N उसके प्राइम फैक्टर थे और हम बोल रहे कि P, P one, P two, P three में से कोई एक है तो वो उसका भी प्राइम फैक्टर है, तो P divide A, hence proved. I hope ये कर दोगे तो तीन नंबर मिल जाएंगे, थ्री मार्क्स डन। समझ में आया? पक्की बात है, बढ़ते हैं आगे। कभी ये दोनों बातें आपको समझ में आ गई तो अब ये प्रूफ आपसे बन जाएगा, ये प्रूफ आपसे बन जाएगा। अब ये प्रूफ तो बहुत ही आसान है, Coprime Number समझ लिया और वो थ्योरम समझ ली तो ये प्रूफ कुछ भी नहीं है। फटाफट अब इसको प्रूफ को देखते हैं। Root five is a irrational number, तो यहां पे है ना कौन सा मेथड यूज करेंगे जब भी इस तरह के सवाल आए कि प्रूव करो कि भैया ये Irrational Number है, तो जो मेथड यूज करते हैं उसका नाम होता है कॉन्ट्राडिक्शन मेथड। ये mathematics की वो मेथड है जहां पे, जहां पे आप कुछ अज्यूम कर लेते हो, जहां पे आप कुछ अज्यूम कर लेते हो और आप अपने अजम्पशन को ही गलत साबित कर देते हो। आप यहां पे कुछ अज्यूम कर लोगे और आप फिर अपने अजम्पशन को ही रॉन्ग साबित करके बोल दोगे कि मेरा अजम्पशन रॉन्ग है, तो ये बेसिकली उसका उल्टा है। मतलब मैं क्या करूंगा कि मैं अज्यूम कर लूंगा कि रूट फाइव मेरा रैशनल नंबर है, तो भाई रैशनल नंबर है तो मैं रूट फाइव को पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख दूंगा। आखिरी में मेरे को समझ में आएगा कि मेरा जो रूट फाइव मतलब जो पी बाई क्यू के फॉर्म में मैंने लिखा ना, तो बेसिकली मैंने अज्यूम क्या किया था कि वो रैशनल नंबर है, पर वो हकीकत में निकला क्या, इरेशनल। तो मैंने जो अज्यूम किया था वही गलत हो गया, मेरा जो अजम्पशन है वही गलत हो गया। तो मैं उस तरीके से इसको प्रूव करूंगा कि मैं कुछ अज्यूम कर लूंगा और फिर उसी को गलत साबित कर दूंगा, मतलब मैं अपनी बात को ही गलत साबित कर दूंगा। देखो अब कैसे। तो यहां पे बात करते हैं इसके प्रूफ की। प्रूफ, येलो पेन ले लेते हैं। तो let, let root five be my rational number. मैंने क्या बोला कि रूट फाइव मेरा रैशनल नंबर है, तो मैंने रूट फाइव को p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया। रूट फाइव को मैंने p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया, where p and q are, इसी तरीके से लिखना coprime integers, coprime integers, क्योंकि ये नहीं लिखोगे ना Coprime integers तो तुम्हारा प्रूफ ही नहीं होगा, क्योंकि ये इस स्टेटमेंट को मैं गलत साबित कर दूंगा। मैंने क्या अज्यूम किया कि रूट फाइव मेरा रैशनल नंबर है, तो रूट फाइव को मैंने p बाई क्यू के फॉर्म में लिख दिया, where p and q are my coprime integer and q is not equal to zero.
Q is not equal to zero और ये Coprime इंटीजर है, मतलब P और Q का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है वन के अलावा। कोप्राइम का मतलब यही बताया था आपको। बस अब इसी चीज को बढ़ाते हैं आगे, स्क्वायरिंग कर दो, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड है ना, तो स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करेंगे क्योंकि ये मेरे को रूट हटाना है। रूट मतलब पावर हो गई है वन बाई टू, उस रूट को हटाने के लिए मैं कर रहा हूं स्क्वायरिंग। यहां पे मैंने क्या किया, squaring on both side, squaring on both side, तो रूट फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा भैया, फाइव हो जाएगा, ये पी स्क्वायर हो जाएगा और ये क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो ये बन गया five Q square is equal to P square. ये इक्वेशन बन गई five Q square is equal to P square. यहां तक समझ में आया सबको? क्या आया? Five Q square is equal to P square. यहां से एक बात समझ में आई कि ये बन रहा है P square is equal to five Q square. क्या मैं कह सकता हूं, क्या मैं कह सकता हूं कि फाइव, ये जो फाइव है ये डिवाइड करेगा पी स्क्वायर को, क्योंकि जो फाइव है भाई पी स्क्वायर को देखो ध्यान से, तो वो ऐसा कुछ है five into Q into Q. तो फाइव, जो ये फाइव है ना, it is the prime factor of P square, क्योंकि उधर प्रोडक्ट में लिखा हुआ है। ये आपका आ, ये आपका क्या है, composite number P square, coprime integer था उसका स्क्वायर कर दिया तो एक बेसिकली कंपोजिट नंबर है ना। ये फाइव, ये फाइव क्या है आपका प्राइम फैक्टर ही हो जाएगा इसका पी स्क्वायर का। तो मैं कह सकता हूं यहां पे कि फाइव डिवाइड पी स्क्वायर, क्योंकि उधर प्रोडक्ट में लिखा है तो उधर लिख सकता हूं फाइव डिवाइड्स पी स्क्वायर। कभी फाइव डिवाइड कर रहा है पी स्क्वायर को, तो अभी मैंने थ्योरम पढ़ाई है कि कभी फाइव डिवाइड करे पी स्क्वायर को तो five divide P as well, कभी फाइव डिवाइड करे पी स्क्वायर को तो five divide P as well, five कभी डिवाइड कर रहा है पी स्क्वायर को तो five divide P as well. तो यहां पे लिखना, यहां पे लिखना, मैं इसी स्टेप को आगे बढ़ा रहा हूं कि भाई P square is equal to हमारा है फाइव क्यू स्क्वायर। तो यहां मैंने लिखा कि फाइव डिवाइड्स पी स्क्वायर। यहां पे किस रीजन से बोल रहा हूं मैं, by fundamental theorem of arithmetic. Okay, fundamental theorem of arithmetic से मैं ये बात कह पा रहा हूं। अब कभी मैं ये बात कह पा रहा हूं कि five divide P square by fundamental theorem of arithmetic, तो five divide 5 divides p as well by theorem 1 जो अभी प्रूफ करी है ना, अभी थ्योरम 1 यही तो प्रूफ करी थी कि कभी कोई number if p divides a square तो p divides a also. तो यहां पे वही बात हो रही है कि कभी उसके स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो उसको तो डिवाइड डेफिनेटली करेगा। अरे बेसिकली देखो 625 को कभी 5 डिवाइड कर रहा है तो इसका स्क्वायर रूट क्या है 25, डेफिनेटली 5 25 को भी डिवाइड करेगा, डेफिनेटली 5 25 को भी डिवाइड करेगा। कभी ये साबित हो पा रहा है तो ये होगा ही होगा। यहां पे यही बात कह रहे हैं, वो जो थ्योरम अपन ने प्रूव करी थी। तो यार 5 डिवाइड p तो मैं लिख सकता हूं p is equal to five m, p is equal to five m लिख सकता हूं क्योंकि 5 डिवाइड्स p तो p is equal to five m। यहां पे मैंने m क्या बोल दिया, m be my any integer, m be my any integer, इस तरीके से ले लिया मैंने। अब ये जो p है, p है, यहां पे फिर मैंने स्क्वायरिंग करी है ना, तो यहां पे आप स्क्वायरिंग करो, बात को समझना। मैंने क्या लिखा, 5 डिवाइड्स p, तो p को मैं 5 के फैक्टर के फॉर्म में लिख सकता हूं। मैंने एक m कोई अलग इंटीजर मान लिया, तो m be my some integer, m be my some integer. बात समझ में आई। अब p is equal to five m लिख दिया, अब फिर स्क्वायरिंग कर दो तो p square, अब देखो यहां पे p square is equal to पच्चीस m square, p square की वैल्यू यहां से सब्सटीट्यूट कर दो तो ये आएगा फाइव क्यू स्क्वायर, क्योंकि p square क्या था five q square is equal to पच्चीस एम स्क्वायर, तो क्यू स्क्वायर की वैल्यू आ गई क्या फाइव एम स्क्वायर, ये आ गया आपका क्यू स्क्वायर का वैल्यू। अब यहां पे फिर से देखो कि q square is equal to five m square, कभी मैं क्यू स्क्वायर को देखूं, क्यू स्क्वायर मेरा एक कंपोजिट नंबर है, वो प्रोडक्ट ऑफ प्राइम फैक्टर के फॉर्म में लिखा हुआ है। भाई एम कुछ भी हो पर ये इधर मल्टीप्लिकेशन में लिखा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है कि मैं लिख सकता हूं कि 5 डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, इससे मैं लिख सकता हूं कि जो मेरा 5 है वो डिवाइड कर रहा है क्यू स्क्वायर को, तो 5 डिवाइड करेगा क्यू को भी, 5 डिवाइड करेगा क्यू को भी। कभी 5 डिवाइड कर रहा है क्यू स्क्वायर को तो 5 डिवाइड करेगा क्यू को भी, क्योंकि Q square equal to five m square आ गया, मतलब यहां पे मल्टीप्लिकेशन में तो उधर जाके डिवीजन में हो जाएगा। तो मैं ऐसा कह सकता हूं 5 divide q square, 5 divide q. अब ये जो बात है ना 5 डिवाइड क्यू, ये जो बात है ना 5 डिवाइड क्यू, इसको देखो और इसको देखो, ये दोनों बातों को ध्यान से देखो। एक बात है आपकी ये और एक बात है आपकी ये, भाई जो 5 है वो P को भी डिवाइड कर रहा है, जो 5 है वो Q को भी डिवाइड कर रहा है, मतलब 5 दोनों का फैक्टर है P और Q का। और मैंने इनिशियली क्या माना था, मैंने इनिशियली क्या माना था, दोनों को कोप्राइम, तो उन दोनों का 1 के अलावा तो कोई फैक्टर होना नहीं था। पर अभी मैंने क्या निकाल दिया कि भैया 5 Q का भी एक फैक्टर है और 5 P का भी एक फैक्टर है, क्योंकि दोनों को डिवाइड कर रहा है। तो यहां पे लिख देना कि 5 is the common factor of P and Q, but we assumed that P and Q are my coprime integer, which actually contradict my statement. Hence our assumption is wrong. जो हमने अज्यूम किया था वो गलत है, तो हमने रैशनल नंबर अज्यूम किया था, तो रूट फाइव क्या होगा, Irrational number. तो यहां पे क्या लिखोगे, since, since 5 is the factor of both, ये सब इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि 3 मार्क में पक्का आता है ये सवाल, तो ये सब बातें लिखोगे तो 3 नंबर मिलेंगे। Since 5 is the factor of both P and Q, 5 जो है वो फैक्टर P का भी है Q का भी है, है ना। तो since 5 is the factor of both P and Q, but okay which, which यहां पे लिख देना contradict our assumption, which contradict our assumption. हमने अजम्पशन क्या रखा था कि P और Q हमारे को प्राइम होने चाहिए, पर 5 एक फैक्टर आ गया P और Q का, जबकि P और Q का 1 के अलावा कोई फैक्टर आना ही नहीं था, 5 आ गया, मतलब हमारी बात ही गलत हो गई। तो हमने लिख दिया which contradict our assumption, hence root five, यहां पे लिख देना आखिरी line, hence root five is a irrational number. I hope this point is clear to each and everyone. Note कर लेना एक बार आराम से, आपको ये पीडीएफ तो मिल ही जाएगी, है ना। ये पीडीएफ तो आपको पता ही है कहां से डाउनलोड करनी है, नहीं पता है तो लिंक देख लो डिस्क्रिप्शन में, मिल जाएगी आपको। अब एक सवाल और, एक सवाल और, ये ज्यादा आसान होता है, ये ज्यादा आसान होता है। कभी ये सवाल आ गया प्रूव करने के लिए तो ये जल्दी प्रूव हो जाएगा, क्योंकि इसमें एक चीज गिवन होती है कि गिवन दैट रूट थ्री Irrational Number आपको गिवन है, आपको क्या प्रूव करना है कि ये जो नंबर लिखा है वो इरेशनल है। तो जो प्रूव करना है कि वो इरेशनल है, वापस से कॉन्ट्राडिक्ट मेथड ही यूज करेंगे कि जो आपको प्रूव करना है कि वो Irrational Number है उसको अज्यूम कर लो कि भैया वो रैशनल नंबर है। तो यहां पे अज्यूम करेंगे let 7 minus two root three be my rational number.
ठीक, seven minus two root three be my rational number. तो seven minus two root three को मैंने लिख दिया p बाई क्यू के फॉर्म में। ये रेडिकल था, इसको उधर पहुंचा दिया, इसको इधर लिया है, तो ये बना सेवन। देखो ये बना सेवन, ये बना प्लस, ये सेवन, पी बाई क्यू को मैं इधर ले आता हूं, बहुत आसान है ये प्रूफ। तो seven minus P by Q इधर आएगा टू रूट थ्री, ठीक, ये आ जाएगा आपका। देखो यहां पे सब लिख देना है ना, where P and Q are coprime, coprime integers, coprime integers and Q is not equal to zero. ये सारी बातें लिख दी हमने। Seven minus P by Q is equal to two root three, इसको उधर भेज दिया, पी बाई क्यू को इधर लिया है, इधर एलसीएम लेंगे तो seven Q minus P upon Q, ये टू को भी इधर ले आएंगे तो टू क्यू, इधर बचेगा केवल रूट थ्री। अब इस एक्सप्रेशन को देखो, प्रूव हो गया दो स्टेप में, ध्यान से देखना। सेवन क्यू माइनस पी सब Coprime इंटीजर है, तो देखो पी आपका Coprime इंटीजर है, सेवन क्यू आपका एक इंटीजर है, ओवरऑल एक integer quantity Q not equal to zero है, तो इधर एलएचएस में क्या लिखा है, एक रैशनल नंबर, क्योंकि seven Q minus P upon two Q क्या होगा, एक रैशनल नंबर, सब इंटीजर है और अपॉन में लिखा है बिल्कुल पी बाई क्यू के फॉर्म में, ये कुछ बनेगा एम बाई एन के फॉर्म में। बेसिकली अब पी बाई क्यू अपन वो वेरिएबल नहीं बोलेंगे, पर ये बनेगा कुछ एम बाई एन के फॉर्म में, तो ये बना कुछ एम बाई एन के फॉर्म में। तो यार ये एलएचएस में एक रैशनल नंबर लिखा है, ये पूरे को देखो seven Q minus P upon two Q आपका एक रैशनल नंबर है, रूट थ्री सवाल में दे रखा है Irrational Number है, मतलब ये तो यार रैशनल नंबर, यहां से समझ में आ रहा है कि जो रैशनल नंबर है एलएचएस में तो रैशनल नंबर है, आरएचएस में Irrational Number है, आरएचएस में Irrational Number है। तो क्या रैशनल नंबर Irrational Number के बराबर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। Hence again this is impossible, यहां पे लिख देना, मजे ही आ जाएगा, ये लिख दो यहां पे, दिस इज इम्पॉसिबल। कोई रैशनल नंबर कभी Irrational Number के बराबर नहीं होता है, तो दिस इज इम्पॉसिबल। फिर अपना क्या हो गया, hence our assumption is wrong, hence our assumption is wrong, हमारा जो अजम्पशन है वो गलत साबित हो गया। तो इससे ये समझ में आया कि जो seven minus two root three है वो क्या है, is a Irrational Number.
Hence proved. तो ये जो प्रूव अपन कर रहे हैं दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन मेथड, कि पहले जो प्रूव करना है उसका उल्टा अपन ने अज्यूम ही कर लिया, कि मान लिया रैशनल नंबर है पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, फिर अपन ने क्या करा यार ये तो इस तरह का सवाल आया तो वो तो बहुत ही आसान है, एक तरफ आपका रैशनल नंबर बन जाएगा, दूसरा आपका Irrational Number बन जाएगा। तो ऐसा सवाल तो तीन नंबर में नहीं आएगा, वो वाला आ सकता है तीन नंबर में, पर ये भी एक पैटर्न होता है, कभी पहले पूछा गया था 2015 में, तो मैंने ये आपको दे दिया। I hope this point is clear to you. अब ये 2012 का सवाल है, 2012 का ये सवाल है, इसमें आपको two root three plus root five के फॉर्म में दिया है, मतलब यहां पे क्या है, दो रूट लगे हुए हैं। अगेन क्या करना है, कुछ नहीं करना है, आपको प्रूव करना है कि ये Irrational Number है, तो आप क्या करोगे, let two root three plus root five, let two root three plus root five be my rational number, be my rational number. तो इसको आप पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हो, two root three plus root five is equal to P by Q. अब देखो यहां पे, यहां पे मैं रूट फाइव को उधर भेज देता हूं मानो, तो इधर बना two root three is equal to P by Q minus root five, यहां पे लिख देना where P and Q are coprime integer and Q is not equal to zero, है ना, वेयर मैं लिख देता हूं P and Q are coprime integers and Q is not equal to zero. तो ये आ गया p by q minus root five, है ना, तो ये बन गया p minus root five q upon q is equal to two root three, squaring करी तो टू का स्क्वायर फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो जाएगा, is equal to P square plus five Q square minus two root five P Q upon Q. अब अपन ने साबित कर दिया था, देखो रूट फाइव को एक तरफ रख देना, बाकी सबको एल एच एस में ले जाओ। रूट फाइव को एक तरफ रख दो, बाकी सबको, भाई रूट फाइव को रख दिया मैंने आर एच एस में, बाकी सबको एल एच एस में ले गया, कुछ भी जैसा तुमको जमे। यहां पे मैंने क्या किया, स्क्वायरिंग करी है। तो देखो यार ये वाली स्टेप कभी समझ में नहीं आई कि क्या कर दिए आप जल्दी से, क्योंकि एक जैसे सवाल है, एक जैसे सवाल है और हर साल आता ही आता है, तो ये सवाल इसलिए करा रहा हूं ताकि प्रैक्टिस हो जाए। तो ये पैटर्न फॉलो करना है, स्क्वायरिंग करी यहाँ पे अपन, अब इसमें स्क्वायरिंग करोगे तो नेक्स्ट पेज में लिख लेते हैं, squaring on both side, squaring on both side. तो स्क्वायरिंग करो जरा, तो टू रूट थ्री की स्क्वायरिंग होगी तो फोर थ्री ट्वेल्व, एल एच एस में बनेगा ट्वेल्व, क्योंकि टू का स्क्वायर फोर और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व। और इधर करोगे स्क्वायरिंग तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर लग जाएगा, तो P square plus five Q square minus two root five P Q upon में अपॉन में क्यू स्क्वायर आएगा, है ना। अब ये केवल रूट फाइव वाली टर्म को रखेंगे अपन, तो इधर भेजा मैंने twelve Q square is equal to P square plus five Q square minus two root five P Q, ये वाली टर्म को इधर ले आते हैं तो two root five P Q is equal to P square minus seven Q square. अब ये देखो इधर रूट फाइव रख दो, टू पी क्यू को इधर भेजेंगे तो डिवाइड में हो जाएगा, उधर मल्टीप्लीकेशन में था। अब इधर देखो ये पूरा एक रैशनल नंबर है क्योंकि सब Coprime इंटीजर है, है ना, तो ये एम बाई एन के फॉर्म में बन गया। ये एक रैशनल नंबर है, इधर रूट फाइव एक Irrational Number है, तो क्या Irrational Number कभी रैशनल नंबर के बराबर होता है क्या? नहीं होता है। तो यहाँ पे फिर इसके बाद यहाँ पे लिख रहा हूं, इसके बाद यहाँ पे लिख रहा हूं कि भैया Irrational Number यहाँ पे आ गया अपना इक्वल टू रैशनल नंबर, है ना, तो विच कॉन्ट्राडिक्ट अवर, मतलब this is impossible, this is impossible, this is impossible. ये तो नामुमकिन है ना कि कोई एक Irrational Number, ये पूरा तो रैशनल नंबर है क्योंकि p एक इंटीजर है, q एक इंटीजर है, एक इंटीजर में से एक इंटीजर को डिवाइड कर रहे हो किसी इंटीजर के साथ, है ना, माइनस करके डिवाइड कर रहे हो, तो ये बेसिकली ये तो m बाई एन के फॉर्म में ही बन रहा है, तो this is a rational number but that is a irrational number, तो this is impossible, hence our assumption is wrong. मेरे ख्याल से इस तरह के प्रॉब्लम में अब आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, इस तरह के प्रॉब्लम में अब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो जो पहला वाला था वो थोड़ा टफ था प्रूफ, कोप्राइम वाला, बाकी ये तो इररेशनल इक्वल टू रैशनल करके बस स्क्वायरिंग करनी रहती है, बाकी तो आपका काम आसान हो जाता है। I hope this point is clear to you. इन्होंने एक और सवाल दिया है, वो मैं होमवर्क दे रहा हूं। Also check whether two root three plus root five, two root three minus root five is a rational और इरेशनल। तो तुम जब इसका आंसर बोलो ना तो ऐसा लिख देना, cbse 2012 वाले का सेकंड पार्ट का आंसर सर रैशनल है कि इरेशनल है वो हम बता रहे हैं, है ना। तो इस तरीके से कमेंट कर देना तो मेरे को समझ में आ जाएगा कितने बच्चों को रैशनल और इरेशनल में समझ में आ रही है बातें, ठीक है। मतलब यार कोई के भी रूट के अंदर कोई प्राइम नंबर लिखा है तो वो बेसिकली Irrational Number ही होता है, वो बेसिकली Irrational Number ही होता है कि भैया एक प्राइम नंबर है रूट के अंदर लिखा है तो वो बेसिकली Irrational Number ही होता है। I hope this point is clear to each and everyone. ये क्वेश्चन भी होमवर्क है, ये क्वेश्चन भी होमवर्क है, एग्जाम्पल भी बताना, केवल ये मत बोल देना, केवल ये मत बोल देना कि इस product of a rational number and irrational number is a rational number.
प्रोडक्ट करोगे रैशनल का इरैशनल के साथ तो क्या रिजल्ट आएगा? ये कह रहे हैं कि वो रैशनल नंबर ही आएगा क्या? सही है गलत है जो भी लिखो एग्जाम्पल देके बताना कि क्यों ऐसा कह रहे हो। Product of two irrational number, और मतलब जब तुम दो Irrational Number का प्रोडक्ट करोगे तो वो रैशनल नंबर और Irrational Number आएगा क्या? Justify by giving the example. मतलब जब तुम दो Irrational Number का प्रोडक्ट करोगे तो रैशनल और इरैशनल दोनों आ सकते हैं, ऐसा कह रहा है। जब तुम रैशनल नंबर और Irrational Number का प्रोडक्ट करोगे तो कह रहा है कि रैशनल नंबर आएगा। तो ये आपको बताना है, ये होमवर्क है, कमेंट करना। तो guys, the more you sweat in practice the less you bleed in battle. तो अभी मेहनत कर लो तो एग्जाम में सारे सवाल बन जाएंगे। आज का लेक्चर कभी पूरा देखा तो तीन नंबर तुम्हारे कंफर्म है, क्योंकि वो root five is a rational irrational number का प्रूफ आता ही आता है। तो बस मन लगा के पढ़ाई करते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.